शिरी जुगल सिंग लोखंडवाला दन्यवाद मान्य मोहदे मान्य मंतरी जी से मैं पूछना चाहता हूं कि डिजिटल प्लेटफॉर्म के माध्यम से काफी सारे फेक न्यूज आते हैं तो क्या उसके बारे में मान्य मंतरी जी ने कुछ आगे कुछ सोच रखा है उसमें ऐसी खबर जो देश को तोड़ने के लिए हो देश की रक्षा सुरक्षा में बात करती हो या भ्रम और भै फिलाने वाली हो उसके नियम के अनुसार सर आईटी एट के 69 एक अंतरगत क्लॉस के अंतरगत हमने कारवाई की है समय समय पर की है जैसे कि ऐसे चैनल्स जो देश के खिलाफ महीम चलाते थे दुनिया भर में और देश के अंदर भी भै और भम फिलाने का काम या समाज को तोड़ने का असर काम करते थे तो यूट्यूब के 104 ऐसे चैनल्स को बंद किया गया है 45 इंडिविजल वीडियो को प्रतिबंद किया गया है इसे हम लिखते हैं उनको और फिर आगे वही करवाई करते हैं Facebook के भी ऐसे चार अकाउंट को और दो पूस्त को बंद किया गया है Instagram के भी ऐसे तीन अकॉंट Twitter के 5 अकाउंट्स है Sir और audio streaming जो तीन podcast channels हैं और एपस ऐसी अलग लग थी वैसी दो एपस को भी और छे वेबसाइट के खिलाब भी कारवाई करने के लिए आई टी एक्ट के 69 एक लॉस के अंतरकत कारवाई करने के लिए पहले भी सरकार ने कदम उठाए हैं और अगर जुरूरत पड़ी तो भारत की रक्षा सुरक्षा के लिए ऐसे कदम भविश्य में उठाने में भी कोई कहीं पर कमी नहीं आएगी इस बात के लिए मैं मानने से दर्से को विश्वास दिलाना चाहता है सिरी राकेश सिना सभपती महुद है डिजिटल माध्यमों में खासकर के फेस्बुक में कुछ ऐसी मंत्री जीसे मैं जाना चाहता हूं कि ये डिजिटल माध्यमों में कुछ ऐसे एड और कुछ ऐसे समाचार आते हैं जिसका सम जो नई जुवापीधी को भटकाने का काम करत है खासकर के सिक्स सेंट्रिक चीजें आती हैं उसको रोकने के लिए सरकार क्या कर रही है क्योंकि इसका असर नई पीधी पर बुरी तरह से पर रहा है जो नियम के बाहर कुछ भी अगर ऐसा एडबिटाइजमेंट होता है तो उसको समय समय पर कारवाई करने के लिए नियम पर पर दोब ऑन बीधी तो उसको आर्टिस्टिक फ्रीडम थे हैं कि वो अपने पक्स को दिखा भी सकते हैं और जोड़ता है दर्शक देखने वाला उसको भी वे अपने च्वाइस मिलती क्या देखना चाहता है तो दोनों के लिए फ्रीडम है लेकिन साथ ही साथ यहां पर कारवाई करने के लिए नियम और कानून भी वैसे बनाएगे कि समय समय में उनके उपर कारवाई भी की है और भविश्य में भी कभी आपके संग्यान में ऐसा कोई प्रोग और ओनेविल चेर्मेंट सर उत्तर परदेश में स्पैसिफिक कितने हुए यह मैं अभी तो नहीं बता पाऊंगा क्योंकि राज्य में अगर कोई ऐसी का कारवाई हुई है उसकी जानकारी प्राप्त करके मानिय सांसर जी को पहुंचाने का हरसंबब प्रयास करेंगे सर्थ झाल